देखिए, किसी ने बड़ी अच्छी बात कही है कि धोबी का गधा न घर का न घाट का, और वही हो रहा है हमारे पवन भैया के साथ में। मामला बहुत जोर से गंभीर है। सुनने को यहाँ तक मिल रहा है कि nirahua, Ravi Kishan और manoj tiwari की वजह से पवन भैया को टिकट नहीं मिल रहा है bjp party के तरफ से। हाँ, मामला यहाँ तक पहुँच गया है। और मामला ये भी सुनने को मिला है कि हमारे जो पवन भैया हैं वो Ravi Kishan, manoj tiwari और nirahua को Instagram पे अनफॉलो कर दिए हैं। लेकिन इसमें क्या सच्चाई है मुझे नहीं पता अनफॉलो फॉलो के बारे में, लेकिन ये तो मामला गंभीर है कि पवन भैया को टिकट लड़ने में बड़ा कठिनाई आ रही है। पहले उनको मिलता है टिकट आसनसोल से, उसके 24 घंटे के बाद में पवन भैया को ये बोलना पड़ता है कि मैं आसनसोल से चुनाव नहीं लड़ पाऊँगा। और ये कहीं ना कहीं अंदर की राजनीति है। पवन भैया तो लड़ना चाहते थे, लेकिन कहीं ना कहीं पार्टी ने मना किया कि भैया वहाँ से आप चुनाव नहीं लड़ेंगे क्योंकि आप बंगलिनिया पे गाना गाए थे, इसलिए वहाँ की जनता नाराज़ है। उसके बाद में पवन भैया को लगा मुझे कहीं दूसरे जगह से टिकट लोग देंगे। अब इसके लिए जो है हमारे पवन भैया फ़ोन करते हैं Ravi Kishan, manoj tiwari और nirahua जी को, क्योंकि ऑलरेडी वो लोग सांसद हैं, और उनसे गुहार लगाते हैं कि हमको आप लोग टिकट दिला दीजिए बिहार से व यूपी से। तो वो लोग बोले ठीक है ठीक है, बात करते हैं। बाद में बोलते हैं कि आ, मतलब फिर जब बाद में फ़ोन लगाते हैं तो वो लोग फ़ोन नहीं उठा रहे हैं। ऐसे करके लोग जो अफवाह फैला रहे हैं। देखिए, सबसे क्लियर कट बात ये है कि nirahua भैया और पवन भैया और दिनेश लाल यादव हो गए, वो मतलब तीन लोग जो है Ravi Kishan, manoj tiwari और nirahua भैया, ये तीनों जो है bjp party का आ, टिकट किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा वो डिसाइड नहीं करते हैं, क्योंकि वहाँ पे बहुत बड़े बड़े दिग्गज नेता रह गए हैं, वो लोग डिसाइड करते हैं किसको टिकट देना है किसको नहीं देना है। तो manoj tiwari के हाथ में ना, ना pawan Singh के है ना Ravi Kishan जी के हाथ में है, तो किसी के हाथ में नहीं है कि वो टिकट दिला देंगे, ठीक है। बस ये कह सकते हैं कि आप दे सकते हैं, ठीक है। और बाकी रही गई चुनाव लड़ने की, तो पवन भैया निर्दलीय भी लड़ सकते हैं, निर्दलीय लड़ जाए, और अगर ज़्यादा टेंशन है तो आरजेडी में कूद जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं, आरजेडी से उनसे बहुत आराम से उनको टिकट मिल जाएगा। तो वो तो बोल दिए हैं ऑलरेडी, वो बोल दिए हैं कि मैं चुनाव लड़ूंगा, किसी भी हालत में लड़ूंगा। और उनका ये भी कहना है कि लोग मेरे साथ में गद्दारी कर दिए हैं। अब कौन गद्दारी कर दिया मुझे नहीं पता है। और ये भी हो सकता है कि अभी bjp party की तरफ से पाँच सौ, पाँच सौ तिरालीस सीट है भाई, और अभी लगभग दो तीन सौ सीट आई है, अभी भी दो तीन सौ सीट आना बाकी है। बिहार का भी आ, लिस्ट ही नहीं आया है कौन कौन चुनाव लड़ेगा। तो अभी से हल्ला क्यों मचाना भाई, अभी से हल्ला क्यों मचाना। हो सकता है कि तब तक आ जाए, कहीं ना कहीं से पवन भैया को टिकट मिल जाए, तो यही में हल्ला मचा रहे हैं कि ये गद्दारी कर दिया, हो गद्दारी कर दिया, ये टिकट नहीं दे रहा, वो टिकट नहीं दे रहा है। अरे भैया मिल जाएगा टिकट, हाँ कहीं ना कहीं से लड़वा देंगे। अभी बिहार का, यूपी का बहुत से टिकट आ, आ, मतलब सांसद का नाम आना बाकी है कि कौन कौन चुनाव लड़ेगा, वो अभी से हल्ला मचाए जा रहे हैं। अगर नहीं मिलता है तो आप आरजेडी में घुसड़ जाइए, आपको नहीं मिलता है तो आप निर्दलीय लड़ जाइए, क्या प्रॉब्लम है। मैंने बताइए, टिकट के लिए इतना मार भाई। <laughs> बाकी टिकट देने वाला nirahua भैया ना Ravi Kishan है ना manoj tiwari है, वो देगा bjp party का जो मेन होगा, ठीक है। हल्ला मचा के रखे हैं। नमस्ते।